मित्रों नमः संस्कृताय, मैं हूं Sanskritganga दारागंज प्रयागराज से sarwagyabhooshan और आप सुन रहे हैं UGC net jrf की पांचवी इकाई। ugc net jrf की पांचवी इकाई में हम लोगों को पढ़ना है व्याकरण एवं भाषा विज्ञान। व्याकरण में हम लोग आज पहले पढ़ेंगे सामान्य परिचय कुछ वैयाकरणों का, जिसमें आपने पाणिनि, कात्यायन, पतंजलि, भर्तृहरि, वामन जयादित्य और भट्टोज दीक्षित का परिचय आप सबने सुन लिया है और उसकी स्लाइड के द्वारा आपको नोट्स भी मिल चुका होगा। मित्रों, आज क्रम है नागेश भट्ट को पढ़ने का, सुनने का और समझने का। मित्रों, नागेश भट्ट का नाम भर्तृहरि के पश्चात सबसे प्रामाणिक व्यक्तियों में उनका आदर के साथ हम नाम लेते हैं। देखिए, हमारे व्याकरण शास्त्र की परंपरा पाणिनि से प्रारंभ होती है और फिर कात्यायन वार्तिककार के रूप में प्रसिद्ध हैं, फिर महाभाष्यकार के रूप में हम पतंजलि का नाम बड़े आदर से लेते हैं। इसीलिए हम पाणिनि, कात्यायन और पतंजलि को त्रिमुनि के नाम से जानते हैं। व्याकरण शास्त्र के त्रिमुनि के रूप में पाणिनि, कात्यायन और पतंजलि को ये सारा जगत जानता है। इसके बाद वाक्यपदी लिखने वाले भर्तृहरि का नाम एक प्रामाणिक वैयाकरणों में बड़े आदर के साथ इनका नाम लिया जाता है। और इसके पश्चात यदि किसी का नाम व्याकरण शास्त्र में सबसे आदर, सम्मान और प्रामाणिकता के लिए प्रसिद्ध है, वह नाम है नागेश भट्ट का। मित्रों, नागेश भट्ट को ही हम नागेश्वर और नागोजी नाम से भी जानते हैं। चाहे नागेश्वर कहें या नागोजी कहें, वो आप समझिएगा कि नागेश भट्ट ही हैं। अब वैयाकरणों में भर्तृहरि के वाक्यपदीय के बाद नागेश के ग्रंथों की चर्चा आती है, लेकिन सबसे बड़ा नाम नागेश भट्ट का तब हुआ जब इन्होंने कैयट द्वारा लिखी गई महाभाष्य पर प्रदीप टीका जो थी, उस महाभाष्य प्रदीप पर उन्होंने उद्योत नाम की टीका लिखी। इसीलिए महाभाष्य प्रदीपोद्योत कहा जाता है। महाभाष्य पर कैयट की टीका है प्रदीप टीका, और उस प्रदीप टीका की व्याख्या को और विस्तार दिया मां नागेश भट्ट ने उद्योत टीका लिखकर। इसी उद्योत टीका को विवरण नामनी टीका भी कहते हैं, चाहे उद्योत का ही अपर नाम विवरण भी है। मित्रों, प्रदीप में जो बात कैयट कहना चाह रहे थे उसकी पूर्ण अभिव्यक्ति तब होती है जब नागेश भट्ट के उद्योत को आपने पढ़ा होगा। जिन लोगों ने नागेश भट्ट के उद्योत टीका को महाभाष्य पर अध्ययन किया होगा वो लोग जान गए होंगे कि नागेश भट्ट कितनी मार्मिक बातें व्याकरण शास्त्र में करते हैं।
केवल महाभाष्य प्रदीप पर उन्होंने उद्योत टीका लिखी, इतना ही नहीं है, विवरण टीका उसी उद्योत का अपर नाम है, चाहे विवरण कहिए चाहे उद्योत कहिए। आपसे परीक्षा में पूछ ले कि महाभाष्य प्रदीप पर उद्योत टीका किसने लिखी, तो आपको नागेश भट्ट का नाम लिखना चाहिए। और यदि उद्योत का पूछे कि उद्योत टीका का अपर नाम क्या है, तो आपको विवरण नामनी टीका लिखनी चाहिए। विवरण इसी का नाम है, उद्योत कहें चाहे विवरण। अब नागेश भट्ट ने केवल महाभाष्य पर उद्योत टीका लिखी ऐसा नहीं है, नागेश भट्ट के अन्य सात व्याकरण ग्रंथ बहुत प्रसिद्ध हैं। उनमें लघु शब्देंदु शेखर, बृहत शब्देंदु शेखर, परिभाषेंदु शेखर, लघु मंजूषा, परम लघु मंजूषा, स्फोटवाद, महाभाष्य प्रत्याख्यान संग्रह। ध्यान रखिएगा, कभी-कभी आपसे ग्रंथों का नाम पूछेगा, पूछ लेगा कि लघु मंजूषा के लेखक कौन हैं, लघु मंजूषा कारः कः, तो आपको लिखना है नागेश भट्टः, अथवा स्फोटवाद इति कस्य ग्रंथः, तो नागेश भट्टस्य ग्रंथः। फिर से मैं नाम ले लूं, लघु शब्देंदु शेखर बहुत प्रसिद्ध ग्रंथ है नागेश भट्ट का, और बृहत शब्देंदु शेखर, परिभाषेंदु शेखर, लघु मंजूषा, परम लघु मंजूषा, स्फोटवाद और महाभाष्य प्रत्याख्यान संग्रह, ये सभी ग्रंथ व्याकरण शास्त्र पर नागेश भट्ट ने लिखे हैं। मैं आपको बताता चलूं, नागेश भट्ट महाराष्ट्रीय ब्राह्मण थे, महाराष्ट्र से जुड़े हुए थे। नागेश भट्ट के पिता का नाम शिव भट्ट और माता का नाम सती था। ध्यान रखना, परीक्षाओं में कभी-कभी सवाल पूछ लेता है, नागेश भट्ट के माता-पिता का नाम क्या था, तो पिता का नाम शिव भट्ट और माता का नाम सती, ऐसा आपको लिखना है। ये जानते रहें, आपने भट्टोजी दीक्षित का नाम सुना होगा, तो भट्टोजी दीक्षित का नाम जो जानते हैं वो लोग हरि दीक्षित का नाम भी जानते होंगे। नहीं जानते तो आप जान लें, नागेश भट्ट ने हरि दीक्षित से व्याकरण का अध्ययन किया था। हरि दीक्षित जो भट्टोजी दीक्षित के पौत्र हैं, पौत्र बोलें तो पुत्र के पुत्र यानी नाती हैं। अब भट्टोजी दीक्षित का नाम संस्कृत व्याकरण शास्त्र में सभी लोगों ने सुना होगा। इन्होंने सिद्धांत कौमुदी नाम के ग्रंथ की रचना की थी और हरि दीक्षित इन्हीं भट्टोजी दीक्षित के पौत्र हैं यानी नाती हैं। और भट्टोजी दीक्षित के जो पौत्र हरि दीक्षित हैं वो नागेश भट्ट के गुरु हैं। व्याकरण शास्त्र हरि दीक्षित से ही नागेश भट्ट ने अध्ययन किया था। अब हरि दीक्षित भट्टोजी दीक्षित के पौत्र हैं, ये भी कभी-कभी सवाल पूछ लेता है कि भट्टोजी दीक्षित के पौत्र कौन थे, हरि दीक्षित थे, और यही हरि दीक्षित नागेश भट्ट के गुरु हैं, व्याकरण के गुरु हैं। अब नागेश भट्ट के शिष्यों में सबसे ज़्यादा नाम प्रसिद्ध हुआ वैद्यनाथ पायगुंड। वैद्यनाथ पायगुंड ने अपने गुरु नागेश भट्ट से व्याकरण को सीखा, व्याकरण को पढ़ा। तो वैद्यनाथ पायगुंड का भी नाम आपको याद रखना है कि मान लो पूछ ले कि नागेश भट्ट के शिष्य का क्या नाम है, तो वैद्यनाथ पायगुंड। ये पायगुंड इत्यादि जो आप सुन रहे हैं ये महाराष्ट्रियों के इस प्रकार के नाम होते हैं। अब महाभाष्य प्रदीपोद्योत में नागेश ने अपने दो ग्रंथ लघु मंजूषा और शब्देंदु शेखर को उद्धृत किया है। इससे ये बात स्पष्ट है कि उद्योत से पहले उन्होंने लघु मंजूषा और शब्देंदु शेखर इन दोनों ग्रंथों की रचना कर ली थी। याद करा दूं मैं आपको, महाभाष्य पर भर्तृहरि ने महाभाष्य दीपिका नाम की टीका लिखी। फिर कैयट ने, काश्मीरी पंडित हैं कैयट, और इन कैयट के द्वारा महाभाष्य पर प्रदीप टीका लिखी गई और कैयट की प्रदीप टीका पर नागेश भट्ट ने प्रदीपोद्योत उद्योत टीका लिखी। इसी उद्योत को विवरण टीका भी कहते हैं। तो नागेश भट्ट ने कैयट की प्रदीप को और विस्तार प्रदान करते हुए उद्योत टीका लिखी और इसी महाभाष्य प्रदीपोद्योत में उन्होंने अपने लघु मंजूषा और शब्देंदु शेखर इन दोनों ग्रंथों का उद्धृत करते हैं। अब नागेश भट्ट के आश्रयदाता या वृत्तिदाता, जीवनदाता, जिनके यहाँ नागेश भट्ट रहे हैं, वो प्रयाग के समीप ही श्रृंगवेरपुर है। कभी आप जो लोग प्रयाग घूमने आए होंगे तो श्रृंगवेरपुर का नाम सुना होगा, निषाद राज का भी नाम आपने रामायण में सुना होगा। तो जो श्रृंगवेरपुर है वहाँ के राजा राम सिंह थे और राजा राम सिंह के ही राज दरबार में नागेश भट्ट रह करके अपने सभी ग्रंथों को लिखते हैं। आ, एक तरह से वो आश्रयदाता थे, वृत्तिदाता थे। और नागेश भट्ट वैसे तो अपना बहुत जीवन काल काशी में बिताते हैं। नागेश भट्ट का ही मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है संक्षेप में कि नागेश भट्ट ही नागेश्वर हैं या नागोजी भट्ट हैं और इनके पिता शिव भट्ट हैं, माता सती हैं। व्याकरण का अध्ययन इन्होंने हरिदीक्षित से किया था, जो भट्टोजी दीक्षित के पौत्र हैं। इनके शिष्य वैद्यनाथ पायगुंड हैं। 1730 से 1810 विक्रमी संवत इनका समय माना जाता है, 1730 से 1810, लेकिन विक्रमी संवत। अब पूरे ग्रंथों का यदि हम नाम लें तो एक बार फिर से इनके सभी ग्रंथों को आपको सुनना चाहिए। महाभाष्य प्रदीप पर इन्होंने उद्योत व्याख्या लिखी या विवरण व्याख्या लिखी, चाहे उद्योत कहें चाहे विवरण कहें। और लघु शब्देंदु शेखर भी इनका ग्रंथ है, बृहत शब्देंदु शेखर, परिभाषेंदु शेखर, लघु मंजूषा, परम लघु मंजूषा और स्फोटवाद, महाभाष्य प्रत्याख्यान संग्रह और शब्द रत्न, ये प्रौढ़ मनोरमा पर टीका है, और विषमी ये शब्द कौस्तुभ की टीका है।
तो ध्यान रखिएगा, शब्दरत्न ये प्रौढ़ मनोरमा पर टीका लिखी गई नागेश भट्ट के द्वारा, और विषमी टीका इन्होंने लिखी, शब्द कौस्तुभ की टीका है ये। तो अब इतना आप जान लेंगे कि नागेश भट्ट के विषय में इनके माता का नाम, पिता का नाम, गुरु का नाम, शिष्य का नाम, इनका समय और इनके ग्रंथ, इतनी भी बातें यदि आप नागेश भट्ट के बारे में जानते हैं तो निश्चित रूप से आप परीक्षा में अच्छा करेंगे। कुछ भी सवाल पूछेगा तो आप कर लेंगे। ये तो अभी कुछ मैटर था, कुछ सामग्री है, इसके बाद मैं आपसे क्वेश्चन आंसर की भी चर्चा करूंगा। आप पहले इसको इतना पढ़ लें, इसके बाद मॉडल पेपर कुछ इसी में से क्या क्या इंपॉर्टेंट सवाल आपसे पूछ सकता है उनकी चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्ते संस्कृताय।